कुक्लेश्वर के SI मोहन सिंग चोहान गुआरा महिला के साथ बस सलूकी का वीडियो सोचल मीडिया पर वाइलल गुआ था जिसके बाद ASP वर्मा एक्षन में आए और SI को लाइन हटेच कर दिया है देखिये ख़़़ बीटे दिनों कुक्लेश्वर थाना के SI का वीडियो सोचल मीडिया पर तेजी से वाइलल हुआ जिसमें महिला के साथ बस सलूकी की जा रही थी वीडियो में SI महिला को न केवल अश्लील गालिया दे रहा है बलकि परकरण दर्ज करने की धमकी भी दे रहा था मामला नीमजजिले के कुक्लेश्वर थाने का था महिला के साथ SI दुवारा की गई अभधंडर्ता को CTV हलचल ने परमुखता से प्रकाशित किया था जिसके चलते रविवार देरशाम नीमस जिला पुलिस अदिक्षक सूरचकुमार वर्वा ने कुकडेश्वर थाना के S.I. मोहन सिंग को लाइन अटेच कर दिया उक्तमामले में विभागी जाँच भी की जा रही है पीडित महिला थाने पर फरियादी लेकर गई थी उसके साथ ससूर ने खेट में खड़ी फसल पर कीटना शक का छिड़काओ कर दिया था जिससे फसल नश्ट हो गई थी लेकिन थाने पर मौझूद S.I. मोहन सिंग चोहान ने उसके एक ना सुनी उल्टे महिला को पुलिस कर्मी और परीजनों की मौझूदगी में अश्लील गालिया दी गई महिला जब इस बात का विरोध करने लगी तो S.I. ने धारा 353 का मुखदमा दर्जकर बंद करने की धमकी देने लगे हाला कि महिला और उसके पती के खिलाफ उसके साथ ससुर दुआरा इस थाने पर धारा 347, 294, 506 के तहट परकेंट दर्जकिया गया था